अब बैगन का चोखा बहुत गंदा बना बहुत ही गंदा तो उतना ही गंदा खाने में भी होगा पता नहीं क्या बनाया तो खाना ही बढ़ेगा क्योंकि बैगन सही क्वालिटी का नहीं था इसलिए में तो तादा देख कर लाई थी लेकिन असा निकल गया और इतनी सर्दी में पहली बार हमारे घर में आया है रूमीटर जोकि हमारी इसी की शॉप है लेकिन आज पहली बार इतनी सर्दी आई तो में लाना पड़ा बटी फिर कल चला जाएगा बापस चेक करने के लिए लाए थे बस क्योंकि हमें रूमीटर के इतना ज़रुवत है ने दिन में हम जला नहीं सकते हमारे मीटर में बहुचाता है और इसलिए हम लोग ऐसे ही काम चला लेते हैं बिना रूमीटर की मैं सबस्क्राइब सकते हुआ है तो यह दो आदि जो चुक्राइबर कोई बद्रश के नहीं लेकिन कर से अपना काम सब्सक्राइब करने आज के कपड़े कल के कपड़े बहुत सरे कपड़त हो». तो इसरी संदिल छाथ सर्धी हो, और कुछ भी हो काम त इपनाफ़ घरसाना ही पड़ेगा. मैं मेरे पानल आचिका, कालेती हूं। खांगान खा लेती हूं, उसके बाद मैं नीचे जांगी. मेर क्याब ना इस दिन अवसा चुपा के इस दिन ने बठा हुआ था कौन? मैं यहाँ पर दिमादेने काम के की स्कूल और सब लोग खा चुके बस मैं रहा गया हूँ मैं भी खाती फिर्चन जाती हूं नीचे दो खाय न पर अठा